Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं gul Stitching. आज की इस वीडियो में हम आपको paper pasting को पेस्ट करने का सही तरीका आपको बताएंगे और हमसे क्या गलतियां होती हैं paper pasting को पेस्ट करते टाइम, यानी fusion paper को पेस्ट कैसे किया जाता है, वो सारी नॉलेज मैं आपके साथ शेयर करूंगी जो मैंने अभी तक अपने एक्सपीरियंस से सीखा है। तो यहाँ पर हमने अलग-अलग टाइप के कुछ फैब्रिक ले लिए हैं। तो जैसे यहाँ पर ये मिक्स कॉटन है, ये रियोन कॉटन है और यहाँ पर ये टापटा सिल्क है और ये हमारा वुलन फैब्रिक है। तो यहाँ पर इन सभी पर मैं paper pasting को पेस्ट करके दिखाऊंगी कि किस फैब्रिक पर आसानी से पेस्ट हो जाता है और किस पर आसानी से पेस्ट नहीं होता है, और जिस पर आसानी से पेस्ट नहीं होता है तो हम उसको पेस्ट करने के लिए को क्या ट्रिक यूज़ करते हैं और हमारे फैब्रिक में रिंकल क्यों आ जाते हैं, इसका क्या रीज़न है और इससे बचने का क्या सॉल्यूशन है, वो सभी इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो लोग न्यू है, बिगनर्स है, तो उनको मैं बता दूं ये paper pasting होती क्या है और इसका क्या काम है। तो देखिए, ये एक तरह का पेपर होता है जिसको हम फिनिशिंग के लिए यूज़ करते हैं और ये मीटर के हिसाब से मिलती है। तो देखिए, इस तरह से इसमें कुछ ये डिज़ाइनिंग सी हुई हुई होती है। इसमें कुछ इस तरह से दाने दाने से ऊपर की साइड को उभरे हुए होते हैं जो दूसरी साइड में नहीं होते हैं। हाँ, थोड़ा रफ ज़रूर होता है लेकिन दाने महसूस नहीं होते हैं जैसे हमारे इसमें राइट साइड में होते हैं। तो यहाँ पर आपको जब इस तरह से करेंगे तो थोड़ा फील होगा कि हाँ, यहाँ पर कुछ दाने उभरे हुए होते हैं। तो इसकी यही साइड पेस्ट होने वाली होती है कपड़े पर। इसमें एक दूसरी क्वालिटी भी आती है जिसमें इस तरह से डिज़ाइनिंग नहीं बनी हुई होती है। ये देखिए, हमारा बुकरम है तो वो कुछ, कुछ देखने में इस तरह का होता है कि एक साइड उसकी थोड़ी रफ होती है और दूसरी साइड जो है थोड़ी उसकी शाइनी होती है। इस तरह से इस बुकरम की तरह से उसमें भी एक साइड में ग्लू लगा होता है पेस्ट होने के लिए। वो अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, मैं अब यही वाली यूज़ करती हूँ क्योंकि जब से मैंने इसको यूज़ किया है मुझे इसकी क्वालिटी ज़्यादा बेहतर लगती है। ये पेस्ट होने के बाद उसके मुकाबले ज़्यादा कड़क हो जाती है, तो मैं यही वाली यूज़ करती हूँ। और ये देखिए, मैं आपको बता दूँ कि ये जो है एक तरह का पेपर होता है। देखिए, इस तरह से ये आसानी से फट जाता है। इसको लोग अलग-अलग नाम से जानते हैं, paper pasting, fusing paper, zerokibukram, सब इसी के नाम हैं। तो देखिए, यहाँ पर जैसे ये हमारा बुकरम है तो ये इस तरह से फैब्रिक से बना होता है, और जबकि paper pasting जो है एक तरह का पेपर है जिसको हम कपड़े को थोड़ा थिक यानी थोड़ा सा उसको कड़क बनाने के लिए यूज़ करते हैं। देखिए, ये बुकरम है तो इसको हर जगह हम यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि जब इसको हमें कई लेयर में इसको सिलना होता है तो इस तरह से बुकरम बहुत मोटी हो जाती है, तो हम वहाँ पर paper pasting को यूज़ करते हैं।
आजकल इसको ड्रेस डिज़ाइनिंग में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। तो चलिए हम आपको इसको पेस्ट करके दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा रियोन कॉटन फैब्रिक है। इस पर हम paper pasting को पेस्ट करके दिखाएंगे। तो देखिए, ये हमारी आयरन है और हमने इसको मीडियम टेम्परेचर पर सेट कर लेना है। ठीक है, हमने इसको दो नंबर पर सेट किया है। अब हम ये एक पीस लेंगे paper pasting का और ये जिसमें से दाने दाने से हमारे ऊपर को उभरे हुए होते हैं वो वाली साइड हम नीचे रखेंगे और इस पर हम आयरन करेंगे। तो देखिए इस पर ये कैसे काम करता है। तो इसको हमें हल्के हाथ से आयरन करना है और यहाँ पर हम इसको थोड़ा ठंडा होना देंगे, क्योंकि इस पर एक साइड में ग्लू लगी होती है जो गर्म होने पर मेल्ट हो जाती है। अगर हम उसको ऐसे ही एकदम उठा लेंगे तो ये अलग भी हो सकती है। इसको पहले थोड़ा ठंडा होने देना है और फिर इसको उठाना है। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये पेस्ट भी हो गई है और इसके रॉन्ग साइड में कोई भी रिंकल नहीं आए हैं। अब हम आपको दूसरे फैब्रिक पर पेस्ट करके दिखाएंगे। ये हमारा साटन फैब्रिक है। ये एक तरफ से थोड़ा चिकना होता है और दूसरी साइड से थोड़ा रफ होता है। तो हम पहले इस पर आयरन कर लेंगे, जो भी इसमें क्रीज है, लाइन है, वो हम उसको निकाल देंगे। फिर ये एक पीस लेंगे, इसको हम पेस्ट करेंगे और यहाँ पर हमें आयरन बहुत हल्के हल्के हाथ से करनी है, बहुत ज़्यादा दबा कर नहीं करनी है। तो इसको थोड़ा ठंडा होने देंगे, फिर हम इसको उठा के देखते हैं। तो ये देखिए हमारी कितनी अच्छी तरीके से ये पेस्ट हो गई है और यहाँ पर कोई रिंकल भी नहीं है। तो हम इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद इसकी दूसरी साइड से भी आयरन कर लेंगे। हमें दोनों साइड से आयरन करना है। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से और बहुत आसानी से हमारा इस पर पेस्ट हो गया है। अब हम यहाँ पर ये वूलन फैब्रिक लेंगे। ये प्योर वूल नहीं है, इसमें कोई एक सिंथेटिक धागा भी मिक्स है। इस पर देखते हैं कि ये paper pasting कैसे काम करती है। और इसकी रॉन्ग साइड से भी हम आयरन कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी आसानी के साथ हमारे इस पर भी पेस्ट हो गई है। लेकिन सर्दियों में मैंने एक सूट स्टिच किया था, वो शायद प्योर वूल का था, उस पर आसानी से पेस्ट नहीं हो रही थी। तो हमने उसको पेस्ट करने के लिए क्या ट्रिक यूज़ की थी वो मैं अभी आपको बाद में बताती हूँ। तो देखिए ये टापटा सिल्क है, तो हम इस पर भी पेस्ट करके देखते हैं।
इस तरह से एक छोटा सा पीस लेंगे और इस पर रखकर हम हल्के हल्के से आयरन करेंगे। तो ये देखिए, इस पर तो बहुत ही जल्दी से ये पेस्ट हो गई है और कितनी फिनिशिंग से पेस्ट हुई है, कोई भी रिंकल इसमें नहीं आया है। अब ये देखिए, ये एक कॉटन फैब्रिक है। ये अभी पिछले महीने मैंने एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी जिसपे मैंने गोटा पत्ती वर्क किया था, तो उसमें मैंने इस कपड़े पर वो डिज़ाइनिंग की थी। इस पर paper pasting को पेस्ट करने में मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हुई थी, इस पर पेस्ट ही नहीं हो रहा था। तो मैंने क्या ट्रिक यूज़ की थी, तो चलिए मैं आपको अभी बताती हूँ। पहले हम उसको पेपर को पेस्ट करके दिखाते हैं। तो हम इसको पहले पेस्ट करेंगे और थोड़ा ठंडा होने के बाद जब मैंने उठाया तो देखिए इस तरह से वो आसानी से अलग हो गया, पेस्ट ही नहीं हुआ था। तो चलिए हम इसको दोबारा पेस्ट करते हैं। तो देखिए फिर से ये अलग हो रहा है। जब किसी कपड़े पर इस तरह की प्रॉब्लम आती है कि वो आसानी से पेस्ट नहीं होता है तो मैं क्या ट्रिक यूज़ करती हूँ, तो चलिए मैं दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पर हम ये एक स्प्रे बोतल लेते हैं और इसमें हमें हल्का हल्का सा वाटर स्प्रे करना है। तो जो लोग बिगनर्स हैं उनको मैं बता दूं कि हमें इस पर हल्का सा स्प्रे करना है। तो हमारे इस स्प्रे बोतल में दो सेटिंग होती है। तो देखिए यहाँ पर स्प्रे लिखा हुआ है, तो हम एक अलग कपड़े पर आपको स्प्रे करके दिखाते हैं। तो देखिए हमें स्प्रे करना है इस तरह से कि हमें इसकी इस तरह से छोटी छोटी बूंदों की शक्ल में ये हमारे पूरे कपड़े पर आए, यानी एक ही जगह पर बहुत सारा पानी नहीं गिरे। अब इसको हम घुमाते हैं, इसकी दूसरी सेटिंग करते हैं। तो देखिए इसमें एक धार की शक्ल में पानी बाहर निकलता है और एक ही जगह पर बहुत सारा गिर जाता है। तो हमें इससे स्प्रे नहीं करना है, हमें इस पर इस तरह से घुमाकर स्प्रे पर ही सेट करना है। तो देखिए शायद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर स्प्रे लिखा हुआ भी है। तो हम यहाँ पर स्प्रे कर लेंगे, हल्का हल्का सा हमें वाटर स्प्रे करना है। अब हम आयरन को मीडियम टेम्परेचर पर रखते हुए यहाँ पर इस तरह से डैप डैप करते हुए आयरन करेंगे। ऐसे पहले थोड़ा डैप डैप करते हुए करना है और फिर धीरे धीरे इस तरह से हमें हल्के हाथ रखते हुए आयरन करना है, जब तक जो हमारा ये स्प्रे वाला पानी है ये अच्छे से सूख जाए। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, क्योंकि इसमें जो चिपकने वाली प्रॉपर्टी होती है वो गर्म होने के बाद मेल्ट हो जाती है और वो थोड़ा ठंडा होने पर कपड़े को अपने साथ चिपकाती है। अब हम इसको राइट साइड को पलट लेंगे और इसको दूसरी साइड से भी आयरन कर लेंगे।
और इसको हल्के से उठाएंगे और इसको यहाँ पर थोड़ा ठंडा होने देंगे। अब हम इसको चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये अब अलग नहीं हो रहा है। अब ये अच्छी तरह से पेस्ट हो गया है। इस तरह से हाथ से करने पर भी ये अलग नहीं हो रहा है और इसकी रॉन्ग साइड में भी कोई रिंकल नहीं है। अब रिंकल क्यों आ जाते हैं, इसका क्या रीज़न है, वो अब हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए, हमने ये पहले पेस्ट किया था, अभी हमने ये साटन फैब्रिक पर इसे पेस्ट किया था, तो इसमें इस तरह से इसकी रॉन्ग साइड में कोई भी रिंकल नहीं है। ठीक है, तो अब आपको दिखाएंगे कि इसका रिंकल आने का क्या रीज़न होता है। अब हम इसको हाई टेम्परेचर पर सेट कर लेंगे आयरन को। ठीक है, थोड़ा इसको हम गर्म होने देंगे। अब हमारी आयरन अच्छे से गर्म हो गई है। अब आप देखिए, यहाँ पर पहले हमारी आयरन कितनी स्मूथली इसने पेस्ट कर दिया था, लेकिन अब ये आयरन paper pasting के साथ चिपक रही है। हम जहाँ भी इसको रख रहे हैं वो पेस्टिंग को अपनी तरफ को खींच रही है। जहाँ भी इसको रख रहे हैं वहाँ पर ये इस तरह से जाम हो रही है। पहले ये हमने इतनी स्मूथली पेस्ट कर लिया था। तो ये देख सकते हैं, जब हमारी आयरन बहुत ज़्यादा हीट पर होती है, गर्म होती है, तो ये इस तरह से चलती ही नहीं है आयरन। तो अब हम इसको चेक करते हैं। देखिए, ये यहाँ पर हमारा ये थोड़े paper pasting सुकड़ गई है। आप ये देख सकते हैं अंदर की साइड ये सुकड़ गई है। अब इसके दूसरे कोने पर हम करके देख लेंगे। अब इसको राइट साइड में हम चेक करते हैं तो देखिए इसमें ये रिंकल आ गए हैं। तो इसकी यही वजह होती है, जब हमारी आयरन का टेम्परेचर हाई होता है तो ये सुकड़ जाती है हमारी paper pasting और राइट साइड में इसके रिंकल आ जाते हैं, यानी बबल्स आ जाते हैं।
तो आपको कभी भी इसको हाई टेम्परेचर पर पेस्ट नहीं करना है, लेकिन कभी आपको लगे किसी फैब्रिक पर कि ये मीडियम टेम्परेचर पर पेस्ट नहीं हो रही है तो आप इसके टेम्परेचर को थोड़ा बढ़ा सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर एक ट्रिक यूज़ करेंगे। तो देखिए हम आपको पेस्ट करके दिखाते हैं इसको दोबारा से। तो हम इस तरह से पेस्ट करके देखेंगे कि पेस्ट हुआ नहीं हुआ। तो इस तरह से अगर आपका फैब्रिक भी थोड़ा अलग हो रहा है तो आप अपने आयरन के टेम्परेचर को थोड़ा बढ़ा लें, यानी मीडियम और हाई के बीच में सेट कर लें। और इस तरह से आप कॉटन मलमल का कोई कपड़ा ले लें, ये बहुत बारीक होता है तो ये मलमल होता है। इस तरह से हमारे कॉटन के सूटों के साथ जो कॉटन मलमल के दुपट्टे आते हैं उसको भी यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रहे कि हमें यहाँ पर कोई भी सिंथेटिक कपड़ा यूज़ नहीं करना है, सिर्फ हमें कॉटन मलमल ही यूज़ करना है। तो अब हम इसको थोड़ा प्रेशर देकर भी आयरन कर सकते हैं, हमें यहाँ पर रिंकल आने का कोई ख़तरा नहीं है। तो अब हम इसको चेक कर लेंगे।
तो देखिए ये बहुत अच्छे से पेस्ट हो गया है, कहीं से भी ये निकल नहीं रहा है। ठीक है, अब इसको हम ऐसे हिलाकर भी देखेंगे। अब इसको राइट साइड में हम चेक करेंगे तो ये देखिए कोई भी रिंकल नहीं है, कितना स्मूथ हमारा ये फिनिशिंग के साथ पेस्ट हुआ है। और वहीं जब हमने इसको हाई टेम्परेचर पर पेस्ट किया तो इस तरह से इसमें रिंकल आ गए हैं। तो इसका यही रीज़न है कि आपको कभी भी इसको हाई टेम्परेचर पर पेस्ट नहीं करना है।
तो फ्रेंड्स, ये था मेरा एक्सपीरियंस जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। तो आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें उन लोगों के साथ जो स्टिचिंग में इंटरेस्ट रखते हैं,
ताकि वो लोग भी इससे फ़ायदा उठा सकें।
चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कर दें जिससे हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.